हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे ही होंगे। जैसा कि आप सभी को पता है, ये हमारी एसएसटी की सीरीज़ चल रही है। इसमें मैं हिस्ट्री का चैप्टर फोर का थर्ड पार्ट आज आपको मैं पढ़ाऊंगी। आइए हम इसे स्टार्ट करते हैं। अकबर की नीतियाँ नज़दीकी से एक नज़र, यानी अकबर अकबर के शासनकाल में कौन कैसी कैसी नीतियाँ चलती थीं, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे यहाँ आज। प्रशासन के मुख्य अभिलक्षण अकबर ने निर्धारित किए थे और इनका विस्तृत वर्णन अब्दुल फजल की अकबरनामा, विशेषकर आईने अकबरी में मिलता है। देखिए, आपने ऊपर पढ़ा अभी जस्ट इसके ऊपर पैरा में कि आईने अकबरी और अकबरनामा में अकबर के बारे में बहुत सारी जानकारी दी गई है। तो जो अकबर की प्रशासन की मुख्य अभी अभिलक्षण यानी अभी के बारे में लक्षण जो बहुत अच्छी बातें हैं जो वो निर्धारित किए हुए थे, मतलब सब कुछ के दाम अकबर ने तय करके रखे थे, ठीक है। उसी हिसाब से बाज़ार में कार्य होता था। इससे किसी को न नफ़ा होता था न नुकसान, कोई इस इन चीज़ों का फ़ायदा भी नहीं उठा पाता था। और इस सब के बारे में, प्रशासन के बारे में विस्तृत जानकारी आपको तो पता ही है। यहाँ अकबरनामा जो दिया हुआ है, अकबरनामा और आईने अकबरी, और किसने लिखा है? अब्दुल फजल ने, ठीक है। अब्दुल फजल के अनुसार साम्राज्य कई प्रांतों में बटा हुआ था जिन्हें सूबा कहा जाता था। अब देखिए, अब्दुल फजल जो हैं वो बता बतलाते हैं बताते हैं कि जो अकबर का प्रशासन था, प्रांत था, साम्राज्य था, वो कई प्रांतों में बटा हुआ था, ठीक है। इन प्रांतों को सूबा कहा जाता था। सूबों के प्रशासक को सूबेदार कहा जा कहलाते थे। अब देखिए, जो सूबों के प्रशासक होते थे इन्हें सूबेदार कहा जाता था, ठीक है। जो राजनीतिक तथा सैनिक दोनों प्रकार के कार्यों का निर्वाह करते थे। अब देखिए, ऐसे पदों पे, जैसे मुग़ल काल में ऐसे पदों पे राजकुमार को रखा जाता था, ठीक है। सूबेदार राजकुमार को ही बनाया जाता था, जो ज़रूरत पड़ने पे सैनिक भी बन जाता था और ऐसे प्रशासक का काम देखरेख करता था। तो सूबों के प्रशासक जो प्रशासन का कार्य करता था उन्हें सूबेदार कहते थे, जो राजनीतिक और सैनिक दोनों के कार्य निर्वाह करता था, यानी ज़रूरत पड़ने पे सैनिक और नहीं तो प्रशासक का राजनीतिक कार्य करने वाला। प्रत्येक प्रांत में एक वित्तीय अधिकारी भी होता था जो दीवान कहलाता था। अब देखिए, हर प्रांत में एक धन का अधिकारी, जैसे अब आजकल वित्त मंत्री जिन्हें कहते हैं, वैसे मुग़ल काल में अकबर के वित्तीय अधिकारी होते थे, ठीक है, जो दीवान, जिन्हें दीवान कहा जाता था।
कानून और व्यवस्था बनाए रखने के लिए सूबेदार को अन्य अफसरों का सहयोग प्राप्त था। अब देखिए, जो कानून व्यवस्था थी उसको अच्छे और सुचारू रूप से चलाने के लिए ना सूबेदार जो होता था उसको अधिकारियों का सहयोग भी मिलता रहता था। जैसे कि बख्शी। अब देखिए, बख्शी किसको बोलते थे? ये ये मुसलमानों की भाषा, मुगलों की भाषा थी, बक, जिन भाषा में बख्शी बोला जाता था, जो सैनिक का वेतन अधिकारी होता था, यानी वेतन बांटने वाला सैनिकों का। सदर, सदर किन्हें बोलते थे? धार्मिक और धर्मार्थ किए जाने वाले कार्यों का मंत्री, मतलब धार्मिक मंत्री ना। फौजदार यानी सेना नायक, सेनापति, सेना नायक, कुछ भी कह सकते हैं। और कोतवाल, कोतवाल किसे कहते थे? नगर का पुलिस अधिकारी को कोतवाल कहा जाता था। अब देखिए, जहांगीर के दरबार में नूरजहां का क्या प्रभाव था। अब जहांगीर की पत्नी का नाम नूरजहां था, ठीक है, तो उनके दरबार में नूरजहां का क्या काम था ये हम लोग जानेंगे। यहाँ देखिए कुछ चित्र दिया गया है। नूरजहां ने फरमान जारी किया था, उसका ये चित्र है, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं कि उन्होंने क्या क्या किया नूरजहां ने। मेहरुनिया ने 1611 में जहांगीर से विवाह किया और उसे नूरजहां का खिताब मिला। मेहरुसुन मेहरुनिसा मेहरुनिसा जो थी उन्होंने 1611 में जहांगीर से विवाह किया था। उसके बाद उन्हें उन्हें नूरजहां की उपाधि मिल गई थी। नूरजहां हमेशा जहांगीर के प्रति अत्यधिक वफादार रहीं और समय-समय पर सहयोग देती रहीं। अब देखिए, जो नूरजहां थी वो जहांगीर के प्रति एकदम वफादार थी, ईमानदार थी, ठीक है। वो जहांगीर के आ, को हमेशा सहयोग देती थी, उनको हमेशा मदद करती रहती थी। जो नूरजहां जो थी वह अपने पति के प्रति बहुत वफादार और उनके लिए उनको समय-समय पर सहयोग देने वाली और बहुत ध्यान देने वाली थी। नूरजहां के सम्मान में जहांगीर ने चांदी के सिक्के जारी किए, जिनमें एक ओर स्वयं के खिताब उत्कीर्ण किए थे तो दूसरी ओर यह वाक्य रानी बेगम नूरजहां के नाम से गढ़ा हुआ। देखिए, मतलब उन्होंने जो जहांगीर थे उन्होंने अपनी पत्नी नूरजहां के सम्मान में चांदी के सिक्के बनवाए। एक तरफ अपनी रानी का नाम गढ़ा और दूसरी तरफ अपनी उपाधियों को दिया, खिताब को उत्कीर्ण करवाया और सिक्के पे लिखवाया।
बाईं ओर दिया गया दस्तावेज नूरजहां द्वारा जारी किया गया आदेश फरमान था। जैसे देखिए मैंने बताया कि ये जो फरमान आपको दिख रहा है ये नूरजहां द्वारा जारी किया था। चौकोर मोहर बनती बना बताती है उद्दित और महान महारानी नूरजहां पातशाह बेगम का आदेश। गोल मोहर के अनुसार शाह जहांगीर के प्रताप से महारानी चंद्रमा जैसी वैभवशाली बन गई। हम कामना करते हैं कि नूरजहां पादशाह इस युग की सर्वोच्च महिला बने। यानी इस जो दस्तावेज था उसमें चौकोर जो है, ठीक है, चौकोर मोहर जो बनाई गई है, ये आप जो देख सकते हैं, ये जो मोहर है चौकोर वाली, ये वाली, इस इसका मतलब है कि ये, ये महारानी नूरजहां पद्मशाह बेगम का आदेश दे रही हैं कि और गोल मोहर जो है नहीं, उसी के जस्ट बगल में आप देख रहे होंगे, इसके अनुसार शाह रानी मतलब राजा के प्रताप से महारानी बहुत उच्च पद पे पहुंच गई हैं और चंद्रमा जैसी वैभवशाली बन गई हैं। हम्म और हम कामना करते हैं कि नूरजहां सर्वोच्च इस युग की सर्वोच्च महिला बन सकें। अकबर के अभिजात बड़ी सेनाओं का संचालन करते थे और बड़ी मात्रा में वह राजस्व खर्च कर सकते थे। अब जो अकबर के अभिजात यानी से, सेन, सेनापति होते थे, ये बड़ी संख्या में सेनाओं का संचालन करते थे और बड़ी मात्रा में राजस्व की खर्च भी करते थे, क्योंकि सेना के खर्च बहुत ज़्यादा आते थे, इसलिए राजस्व का खर्च बहुत ज़्यादा होता था इन सब में। जब तक वे वफादार रहे साम्राज्य का कार्य सफलतापूर्वक चलता रहा, परंतु सत्रहवीं सदी के अंत तक कई अभिजातों ने अपने स्वतंत्र ताने बाने बुन लिए। साम्राज्य के प्रति उनकी वफादारी उनके निजी हित के कारण कमज़ोर पड़ गई थी। अब देखिए, जब तक ये जो अभिजात थे ये वफादार थे, तब तक साम्राज्य का कार्य जो था मुगल साम्राज्य का, वो सफलतापूर्वक चलता आ रहा था। परंतु सत्रहवीं जब शताब्दी का अंत आया, ये समय था औरंगजेब का, तो उस समय जो अभिजात जो थे वो अपने मुनाफे देखने लगे। अब वो मुगल सल्तनत या साम्राज्य का, का कार्य के आगे वे अपने मुनाफे, अपना लालच, ये सब वफा वफादारी इन लाल इनके निजी हित और लालच में खत कम पड़ गई, निज कमज़ोर पड़ गई।
1570 में अकबर जब फतेहपुर सीकरी में गया तो उसने उलमे, उलेमा, ब्राह्मणों और जेउस्ट फादरी जो रोमन के कैथोलिक थे और जर जरदुश्त धर्म के अनुयायियों के साथ धर्म के मामले में चर्चा शुरू की। ये चर्चाएँ इबादत खाना में हुई। अब देखिए जो अकबर थे, इन्होंने 1570 में ये फतेहपुर सीकरी गए, वहाँ पे इन्होंने धर्म सभा की, ठीक है। उसमें इन्होंने उलेमा, ब्राह्मण, फादरी जो रोमन कैथोलिक थे, जरदुश्त धर्म के अनुयायी सभी के साथ धर्म के मामलों में बातचीत की और चर्चा की। और ये चर्चा कहाँ हुई थी? इबादत खाना में, ठीक है। अकबर की रुचि विभिन्न व्यक्ति के धर्मों और रीति रिवाजों में थी। अकबर सिर्फ मुग़ल जो धर्म थे उनमें रुचि नहीं रखता था, वे अलग-अलग धर्मों में के रीति रिवाजों में रुचि रखता था। इस विचार विमर्श से अकबर की समझ बनी कि जो विद्वान धार्मिक रीति और मातंदा पर बल देगा वो अक्सर कट्टर होते हैं। अब देखिए ये जो विचार विमर्श हो रहा था, वहाँ लोग सबकी बातें सुनने के बाद, विचार विमर्श सुनने के बाद अकबर को ये बात समझ में आई कि जो लोग विद्वान होंगे वो धार्मिक रीति और माध्यम मर्ताधनता पर बल देंगे। ऐसे लोग क्या होते हैं, ये लोग बहुत कट्टर होते हैं। मताधनता क्या होता है? ऐसी व्याख्या या कथन जिसके अधिकारपूर्ण कहकर यह आशा की जाए कि उस पर बिना कोई प्रश्न उठाए उसे स्वीकार कर लिया जाए। यानी कोई भी धर्म हो, जैसे कि कोई फादरी है या कोई धर्म का अनुयायी है, उसकी बात के सिर्फ बातें सुनकर लोग उसको स्वीकार कर लें और कोई प्रश्न ना उठाएँ, ऐसे लोगों को मताधीनता कहा जाता है। उनकी शिक्षाएँ प्रजा के बीच विभाजित और असामंजस्य पैदा करती है। अब देखिए जो कट्टर लोग होते हैं, इन लोग की जो शिक्षा होती है, इससे प्रजा के बीच में में बंटवारा हो जाता है। जो लोग कट्टर लोग होते हैं वे उसे स्वीकार कर लेते हैं, नहीं तो फिर जो असमंजस जैसी स्थिति पैदा हो जाती है। ये अनुभव अकबर को सुलह कुल या सर्वत्र शांति की ओर ले गए। अब देखिए जो विचार विमर्श में जो अकबर को अनुभव हुआ, ये इसको सुलह कुल यानी सर्वत्र शांति के विचार की ओर ले गए कि मतलब उनको सर्वत्र सर्व तरफ शांति कैसे बनाए रखनी है। सहिष्णुता की यह अवधारणा विभिन्न धर्मों के अनुयायियों के में अंतर नहीं करती, अपितु।
इसका केंद्र बिंदु थी। नीति शास्त्र की एक व्यवस्था जो सर्वत्र लागू की जा सकती है, इसमें केवल सच्चाई और न्याय और शांति पर बल दिया था। अब देखिए, यानी जो अकबर थे, ये कोई मतलब सभी धर्मों में सहिष्णुता का मतलब होता है सभी धर्मों के अनुयायियों में कोई अंतर नहीं करते थे वो। सभी धर्मों को एक समान मानते थे। उनको हर धर्म में रुचि थी ना? तो इसीलिए वह वह इसका, उनका केंद्र बिंदु यह था कि नीति शास्त्र की व्यवस्था के अनुसार वो सभी जगह एक जैसे नियम लागू लागू करना चाहते थे। हम्म जिसमें केवल सच्चाई, न्याय और शांति पर उन्होंने बल दिया था। मतलब तीन चीज़ें उनको बहुत ज़रूरी थी, सर्वत्र सब जगह चाहिए थी, सच्चाई, न्याय और शांति। ठीक है? अब्दुल फजल ने सुलह कुल के इस विचार पर आधारित शासन दृष्टि बनाने में अकबर की मदद की। देखिए, अब्दुल फजल जो थे, ये अकबर के मित्र भी थे, ठीक है? तो इन्होंने सुलह कुल की जो नीति थी, इस पर इस, ये जो विचार था, इस पर आधारित शासन की दृष्टि अकबर में, शासन की दृष्टि अकबर में लाने के लिए अब्दुल फजल ने उनकी मदद की थी। शासन की इस सिद्धांत को जहांगीर और शाहजहां ने भी अपनाया। अब देखिए, जो शासन का यह सिद्धांत था, इसको जहांगीर और और जो शाहजहां थे, दोनों लोग ने भी अकबर के बाद अपनाया। सुलह कुल, अब देखिए सुलह कुल क्या था, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। अकबर की सुलह कुल की नीति उनके पुत्र जहांगीर ने इस प्रकार वर्णन किया। अब देखिए अकबर की जो सुलह कुल नीति थी, इसके बारे में अकबर ने नहीं, उनके पुत्र जहांगीर ने वर्णन किया है। ईश्वरीय अनुकंपा के विस्तृत आंचल में सभी वर्गों और सभी धर्मों के अनुयायियों की एक ही जगह है। देखिए इसमें ये बता रहा है कि भगवान की जो अनुकंपा होती है, आशीर्वाद से सभी के स, उनके विस्तृत आंचल, भगवान के आंचल में सभी धर्म एक समान होते हैं और उनको मानने वाले भी एक समान होते हैं। कोई ना धर्म ऊपर नीच, ऊंचा नीचा होता है, न उनको मानने वाले। इसलिए इसके विशाल साम्राज्य में जिसकी चारों ओर सीमा केवल समुद्र से ही निर्धारित होती है, विरोधी धर्मों के अनुयायियों और तरह के अच्छे बुरे विचारों के लिए जगह है थी। इसका मतलब है जो विशाल साम्राज्य है उसमें मतलब अकबर के विशाल साम्राज्य में जिनकी चारों तरफ सीमाएं हैं, केवल समुद्र से ही निर्धारित होती हैं। यानी इनके मतलब इनका साम्राज्य इतना बड़ा है कि चारों तरफ अब जहाँ पे ज़मीन ख़त्म हो रही है और समुद्र शुरू हो रहा है वहाँ तक इनकी, इनका साम्राज्य है। जो विरोधी धर्म के अनुयायी हैं, तरह तरह के अच्छे बुरे विचारों के लिए जगह थी। मतलब विरोधी धर्म के जो सीमा निर्धारित हुई थी, इनमें विरोधी धर्म जो के अनुयायी थे, इसमें तरह तरह के अच्छे और बुरे दोनों विचारों के लिए जगह उनके अंदर थी। ठीक है, यहाँ असहिष्णुता का मार्ग बंद था। यानी देखिए यहाँ अधर्म का मार्ग जो था वो बंद था। यहाँ सुन्नी और शिया एक ही मस्जिद में इकट्ठे होते थे और ईसाई और यहूदी एक ही गिरजे में प्रार्थना करते थे। अब देखिए यहाँ जो शिया और सुन्नी होता है, जो दो रूप में बांट देता है मुसलमानों को, तो वो दोनों भी एक ही मस्जिद में इकट्ठे होके नमाज पढ़ते थे और ईसाई और यहूदी एक ही चर्च में, गिरजे में प्रार्थना करते थे। उसने सुसंगत तरीके से सार्वत्रिक शांति के सिद्धांत का पालन किया। इन्होंने बहुत अच्छे ढंग से, बहुत अच्छे तरीके से सुलह शांति का जो, सार्वत्रिक शांति का जो नियम था उसके सिद्धांत का पालन इन्होंने किया था अकबर में ने। अब देखिए क्या है, सत्रहवीं शताब्दी में और उसके पश्चात मुगल साम्राज्य। अब देखिए जो सत्रहवीं शताब्दी थी उस समय और उसके, अब जो सत्रहवीं शताब्दी के पश्चात में और उसके मतलब सत्रहवीं शताब्दी में और उसके पश्चात में जो मुगल साम्राज्य था, अब हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे। यानी अब यहाँ से महत्वपूर्ण शासक जो थे वो मुगल साम्राज्य के ख़त्म हो चुके थे, अब उनके बाद का हमें पता करना है। आइए हम इसे देखते हैं। मुगल साम्राज्य की प्रशासनिक और सैनिक कुशलता के फलस्वरूप आर्थिक और वाणिज्य समृद्धि में वृद्धि हुई। अब देखिए जो मुगल साम्राज्य के प्रशासनिक और सैनिक कुशलता थी, इसी के कारण वो लोग हमेशा आर्थिक और व्यापारिक रूप में बहुत समृद्ध हो रहे थे। विदेशी यात्रियों ने इसे वैसा धनी देश बताया जैसा कि किस्से कहानियों में वर्णित होता है। अब देखिए विदेशी यात्री जो थे, जो आते रहते थे, वे लोग इसे बहुत धनी देश बताते थे भारत को।
जैसा हम लोग किस्से कहानियों में सुनते आ रहे हैं। परंतु यही यात्री इस, इसी प्रचुरता के साथ मिलने वाली दरिद्रता को देखकर विस्मय रह गए। अब देखिए, ये जो यात्री हैं, इतना धन, इतनी मतलब धन धनी देश देखने के बावजूद यहाँ पे जो दरिद्रता भी थी उसको देख के वो लोग एकदम आश्चर्यचकित रह गए। सामाजिक असमानताएं साफ दिखाई पड़ती है। अब यहाँ पे जो सामाजिक असमानताएं थी वो साफ देखने को मिल रही थी लोगों को। अमीर लोग ज़्यादा अमीर थे, गरीब लोग एकदम गरीब थे। तो इसी कारण यहाँ सामाजिक असमानताएं थी जो यहाँ साफ दिखाई पड़ रही थी। शाहजहाँ के शासनकाल में बीसवें वर्ष के दस्तावेज से हमें पता चलता है कि ऐसे मनसबदार जिनको उच्चतम पद प्राप्त था, कुल आठ हज़ार में से चार सौ पैंतालीस ही थे। कुल मनसबदारों की संख्या घटा संख्या पाँच पॉइंट छः परसेंट को ही साम्राज्य की अनाम अनुमानित राजस्व का छः sixty six point six one point five percent प्रतिशत स्वयं उनके और उनके सवारों के वेतन के रूप में दिया जाता था। यानी देखिए, जो यहाँ आठ हज़ार मनसबदार बताया जा रहा है शाहजहाँ के शासनकाल में के बीसवें वर्ष में एक दस्तावेज मिला है, तो इसमें जो आठ हज़ार मनसबदार बता रहा है कुल, इसमें सिर्फ चार सौ पैंतालीस को ही उच्चतम पद प्राप्त था, अच्छा पद मिला हुआ था। कुल मनसबदार जो थे में एक छोटी संख्या थी पाँच पॉइंट छः परसेंट। यही सम, समाज साम्राज्य जो था मुगल का, इसमें अनुमानित थे, मतलब इन लोग को ही इन लोग को ही साम्राज्य का अनुयायी बनाया गया था। साम्राज्य का सिक्स पॉइंट वन परसेंट जो है वो स्वयं उन उनके और उनके सवार जो घुड़सवार होते थे उनको वेतन के रूप में दिया भी जाता था। अब आठ हज़ार कुल संख्या कैसे हो गई ये तो नहीं ना मालूम। मुगल सम्राट और उनके मनसबदार अपनी आय का बहुत बड़ा भाग वेतन और वस्तुओं में लगा देते थे। अब देखिए, जो सम्राट होते थे ये और इनके जो मनसबदार होते थे ये लोग मुगल साम्राज्य के, ये लोग अपनी आय का सब बहुत बड़ा भाग, यानी आपका समझ लीजिए एट्टी परसेंट ये वेतन देने में, सैलरी अपने नीचे वाले लोगों को देने में और वस्तु खरीदने में लगा देते थे। ठीक है, इस खर्चे से शिल्पकारों और किसानों को लाभ होता था, चूँकि वे वस्तुओं और फसल की पूर्ति करते थे। अब देखिए, इन खर जो ये खर्चे थे मुगल साम्राज्य के, इनसे शिल्पकार जो होते थे या तो उन्हें फ़ायदा होता था या किसानों को फ़ायदा होता था। अब वो लोग अपना सामान, फसल, वस्तु की पूर्ति समय से करते रहते थे। परंतु राजस्व का भार इतना था कि प्राथमिक उत्पादक उत्पादकों, किसान, शिल्पकारों के पास निवेश के लिए बहुत कम धन बचता था। इनमें से जो बहुत गरीब थे, मुश्किल से ही पेट भर पाते थे। अब देखिए, इतना खर्चा इन लोग के पास था और राजस्व का भार इतना ज़्यादा था कि वो लोग प्राथमिक उत्पादक जो थे, जो मतलब छोटा छोटा उत्पादन करने वाले लोग थे, जैसे किसान और शिल्पकार के निवेश जो होते थे, ये बहुत कम होते थे। जब उनके पास कम धन बचता था तो ये लोग कम निवेश करते थे। इससे में जो बहुत गरीब थे, ये लोग का मुश्किल से पेट भर पाता था। ठीक है, मतलब जो लोग बड़े बड़े लोग थे उनको ज़्यादा फ़ायदा होता था, जो गरीब थे वो एकदम गरीब हो गए थे, क्योंकि उनके पास धन बचता ही नहीं था उन लोगों के पास कि वो लोग खर्च करा पाए। वे उत्पादन शक्ति बढ़ाने के लिए अतिरिक्त संसाधनों में औजार और अन्य वस्तुओं में निवेश करने की बात सोच भी नहीं सकते थे। अब देखिए, ये लोग जो गरीब किसान होते थे वो इतने ज़्यादा गरीब थे कि ना वो उत्पादन शक्ति बढ़ाने के लिए, ना उसके संसाधन के लिए, और ना औजार या अन्य वस्तुओं का निवेश करने के लिए कुछ सोच सकते। वो इतने गरीब थे कि इन सब चीज़ों के बारे में वो सोच ही नहीं सकते थे कि वो अगर उत्पादन शक्ति बढ़ा दे, अपना मतलब उत, अपना उत्पादन के लिए सामान बढ़ा दें, या उसके लिए सामान के लिए संसाधन बढ़ा दें, या औजार ले लें जिससे जांगर बचे उनका, या निवेश कर लें और वस्तु खरीद लें, तो ये सब चीज़ के बारे में ये लोग नहीं सोच सकते थे। ऐसी अर्थव्यवस्था में ज़्यादा धन धनी किसान, शिल्पकारों के समूह, व्यापारी और महाजन ज़्यादा लाभ उठाते थे। अब देखिए, ऐसी जो अर्थव्यवस्था थी मुगल साम्राज्य की, इसमें ज़्यादातर धनी किसान या प्रॉफिट में था, शिल्पकार के समूह प्रॉफिट में थे, व्यापारी और महाजन ज़्यादा, महाजन जो होते थे अमीर आदमी, ये लोग ज़्यादा लाभ उठाते थे इसमें। तो जो गरीब किसान थे वो गरीब ही थे। ठीक है, मुगलों में कुलीन वर्ग के हाथों में बहुत धन और संसाधन थे। अब देखिए, जो मुगल लोग थे, इनके कुलीन वर्ग जो थे, यानी राजकुमार और राजाओं के साम्राज्य के राजाओं के परिवार वाले, ये लोग होते थे, इनके पास बहुत धन और संसाधन होते थे, जिसके कारण सत्रहवीं सदी के अंतिम वर्षों में भी वे अत्यधिक शक्तिशाली हो गए। ठीक है, तो जब सत्रहवीं सदी का आखिरी था उस समय में भी ये लोग बहुत ताकतवर थे, क्योंकि इनके पास इतना संसाधन और धन था। ठीक है, जैसे जैसे मुगल साम्राज्य की सत्ता पतन की ओर बढ़ती गई, वैसे ही वैसे विभिन्न क्षेत्रों में सम्राट के सेवक स्वयं ही सत्ता के शक्तिशाली केंद्र बनने लगे। देखिए, जो जैसे ही मुग़ल सत्ता, मुग़ल साम्राज्य जो था वो ख़त्म होने लगे, सत्ता ख़त्म होने लगी, पतन की तरफ बढ़ने लगी, वैसे ही वैसे जो सम्राट के सेवक थे वो खुद ही सत्ता के शक्तिशाली केंद्र बनने लगे। समझे? मतलब जो मुग़ल साम्राज्य में अंडर में लोग थे वो लोग अपनी नया नया राजवंश और नई नई सत्ता स्थापित करने लगे शक्तिशाली। इनमें से कुछ ने नए राजवंश की स्थापना की और हैदराबाद एवं अवध जैसे प्रांतों पर अपना नियंत्रण जमाया। अब देखिए, इनमें से कुछ लोग ऐसे थे जिन लोगों ने नए वंश की ही स्थापना कर ली थी, और जैसे देखिए हैदराबाद हुआ, अवध हुआ, इनसे प्रांतों पे अपना नियंत्रण जमा लिया था। यद्यपि वे दिल्ली के मुगल सम्राट के स्वामी के रूप में मान्यता देते रहे। अब देखिए, अब ये ये लोग जो थे, ये लोग मुगल को, मुगल सम्राट को स्वामी का दर्जा अभी भी दे रहे थे। तथापि 18वीं शताब्दी तक साम्राज्य के कई प्रांत अपनी स्वतंत्र राजनीतिक पहचान बना चुके थे। ठीक है, 18वीं जो सदी थी इसमें जो प्रांत थे कई, वो नए राजनीतिक पहचान बना लिए थे स्वतंत्र होके। ठीक है, वो लोग स्वतंत्र होके अपना नया राज्य स्थापित बना लिए थे उसे, जो छोटे छोटे प्रांत थे मुगल सम्राट के। इनके बारे में हम दसवें अध्याय में विस्तार से पढ़ेंगे। अब इन सब जो नए दिल्ली के नए प्रांत हैं, इन सब के बारे में हम लोग आपके दसवें चैप्टर में पढ़ेंगे। अन्य और भी हम जानेंगे। ठीक है, राजा और रानी। अब इसमें हम लोग आज राजा और रानी के बारे में जानेंगे। अब ये राजा रानी कहाँ के हैं, ये लोग क्या कार्य करते हैं, इसके बारे में हम लोग अब पढ़ेंगे। सोलहवीं सदी में मुगलों के लगभग समकालीन, अब देखिए यहाँ पे सोलहवीं सदी की बात कर रही है, अब मुगलों के समकालीन जो राजा लोग थे उनके बारे में बता रहे हैं। संसार के विभिन्न भागों में भी कई महान राजा रानियां थे। अब देखिए ये यहाँ बता रहे हैं कि मुगलों के समय में ही संसार के अलग-अलग भागों में अलग-अलग रानी राजाएं, महान रानी राजाएं थे। इनमें ऑटोमन तुर्की के सुल्तान सुलेमान 1520 से 1566 शामिल थे। अब देखिए इनमें जो महान शासक में हैं ऑटोमन है जो तुर्की सुल्तान सुलेमान के 1520 से 1566 तक शामिल थे।
उसके राज्य में ऑटोमन राज्य का विस्तार यूरोप की ओर हुआ। अब देखिए जो सुलेमान थे, इन्होंने अपने राज्य का विस्तार, ऑटोमन राज्य का विस्तार यूरोप की ओर किया। ठीक है, उसने हंगरी को अपने राज्य के साथ मिला लिया। अब देखिए इन्होंने पहले यूरोप की तरफ बढ़े, फिर सबसे पहले इन्होंने हंगरी को अपने राज्य में मिलाया। ठीक है, और ऑस्ट्रिया को घेर लिया। अब देखिए जो ऑस्ट्रिया थी उसे घेर लिया हंगरी को मिलाने के बाद। उसकी फौज ने बगदाद और इराक भी हथिया लिए। अब इन्होंने हंगरी, ऑस्ट्रिया, बगदाद, इराक सबको हथिया लिया, अपने कब्जे में कर लिया। मोरक्को तथा उत्तर अफ्रीका का बहुत बड़ा सा हिस्सा ऑटोमन सत्ता को मानता था। अब देखिए मोरक्को जो और उत्तरी अफ्रीका जो था, इसका बहुत बड़ा हिस्सा ऑटोमन की सत्ता को मानता ही था पहले से ही। सुलेमान ने ऑटोमन नौसेना का पुनर्गठन किया। अब देखिए जो सुलेमान थे, इन्होंने ऑटोमन की जो नौसेना थी उसका गठन फिर से किया। पूर्वी भूमध्य सागर के इलाकों पर इन नौसेना का प्रभुत्व प्रभुत्व जो था, प्रभुत्व की वजह से स्पेन के साथ इनकी प्रतिस्पर्धा हुई। अब देखिए पूर्वी भूमध्य सागर के इलाकों में जो नौसेना थी ऑस्टमन की, उसकी वजह से स्पेन से इनकी लड़ाई हुई, प्रतिसर प्रतिस्पर्धा हुई, मतलब युद्ध हुआ। ठीक है, पूर्व अरब सागर में इस नौसेना ने पुर्तगालियों को चुनौती दी। अब देखिए उतना होने के बावजूद ये आगे बढ़ते जा रहे हैं युद्ध करते करते। अब ये लोग अरब सागर की तरफ बढ़ गए। यहाँ इन्होंने नौसेना के पुर्तगालियों को भी चुनौती दे दी। सम्राट को अल कानून विधि निर्माता का खिताब दिया गया क्योंकि उसके शासनकाल में बड़ी संख्या में नियम कानून बनाए गए थे। अब देखिए जो सुलेमान था वो सम्राट था, तो उसे अल कानूनी यानी विधि निर्माता का खिताब दिया गया था। क्यों? क्योंकि उसने अपने शासनकाल में बहुत ज़्यादा नियम कानून बनाए थे। इन नियम कानून का यह लक्ष्य था कि बढ़ते हुए साम्राज्य के विभिन्न क्षेत्रों को ध्यान में रखते हुए प्रशासनिक तरीके का मानवीकरण हो तो ताकि किसानों को बेगार और भारी करों से बचाया जा सके। अब देखिए इन्होंने भी ये नियम कानून का लक्ष्य इनका क्या था कि किसी का बढ़ जो इनका साम्राज्य बढ़ रहा है, इस साम्राज्य में जो विभिन्न क्षेत्र बढ़ते जा रहे हैं, इन सभी क्षेत्रों में को ध्यान से देखा जाए और प्रशासनिक तरीके से इसका मानवीकरण हो, मानव की तरह से सोचते हुए इसका मानवीकरण हो, इसलिए कि किसी भी किसान को अत्यधिक कर न चुकाना पड़े, इसलिए बहुत ध्यान से इसे बनाया गया नियम कानूनों को। आगे चलकर सत्रहवीं शताब्दी में ऑटोमन क्षेत्रों में जब सार्वजनिक व्यवस्था का पतन हुआ तो सुलेमान कानूनी के काल को आदर्श शासनकाल के रूप में याद किया जाने लगा। अब देखिए आगे बढ़कर जब सतहत्तरवीं सत्रह मतलब सत्रहवीं शताब्दी जब ख़त्म हुई तो जो ऑटोमन था उसने के क्षेत्र में जो सार्वजनिक व्यवस्था ये चल रही थी इसका जब ख़त्म हुआ, ठीक है, तो जो सुलेमान के नियम कानून थे उनके शासनकाल के, उसको एक आदर्श के रूप में याद किया जाने लगा। ठीक है, अकबर ने अन्य समकालीन शासकों के बारे में पता लगाया। अब देखिए अकबर जो थे उन्होंने अपने अन्य समकालीन राजा थे उनके बारे में भी पता लगवाया था, जैसे इंग्लैंड की शासक रानी एलिजाबेथ। अब देखिए जो इंग्लैंड के शासन की महारानी थी एलिजाबेथ पंद्रह सौ अंठावन से सोलह सौ तीन, ठीक है, ईशान ईरान की यानी इंग्लैंड की जो रानी थी एलिजाबेथ पंद्रह सौ अंठावन से सोलह सौ तीन तक थी। ईरान की सफाविद शासक अब्बास पंद्रह सौ अट्ठासी से सोलह सौ उनतीस तक, और इन्हीं में से कुछ ज़्यादा विवादित इस पर रूसी शासक जार इवान चतुर्थ बेसिलियेविच 1530 से पंद्रह सौ चौरासी तक, जो ईरान की टेबिबल नाम से कुख्यात हैं। तो देखिए अकबर के समकालीन जो शासक हैं उनके बारे में पता लगा लगाएं। देखिए इस समय देखिए उनके समकालीन थी एलिजाबेथ इंग्लैंड की, ईरान के सफाविद थे, ईरान के शाह अब्बास, और सबसे विवादित थे रूस के जार इवान चतुर्थ बेसिलविच, जिन्हें ईरान दी टेबल के नाम से भी जाना जाता था। ये सब मुगल काल के समकालीन शासक थे। ठीक है, तो पूरे विश्व का यहाँ इन्होंने बताया है। यही हमारा चैप्टर फोर फिनिश होता है। आई होप आपको मेरा वीडियो समझ में आया हो। फिर भी कोई डाउट या प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you so much. मेरा वीडियो पसंद आया हो तो like, subscribe to my channel.